आ चुके हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर, जैसा कि देख पा रहे हैं आपका कंप्यूटर का जो मेन विंडो है आपके सामने प्रदर्शित हो रहा है। गाइज आप देखें डेस्कटॉप आइकन्स में तो यहाँ Tally Prime सॉफ्टवेयर पहले से इंस्टॉल्ड है यहाँ पर, बट हम आपको जीरो लेवल से इसको बताएंगे आपको Tally कैसे इंस्टॉल करना अपने कंप्यूटर में, उस, उसके स्टेप्स हम क्लियर करेंगे आपके लिए। तो आप देख पा रहे हैं हमारे डेस्कटॉप पर ही सेटअप रखा हुआ है। सेटअप क्या होता है, किसी भी एप्लीकेशन को अपने कंप्यूटर में यदि आपको यूज़ करना है तो उसका जो डॉट ई एक्स ई फाइल होती है, उसका जो सेटअप, एप्लीकेशन सेटअप होता है, उस सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करना पड़ता है कंप्यूटर में, फिर हम उस एप्लीकेशन को यूज़ कर पाते हैं। तो गाइस सेटअप पर हम डबल क्लिक करते हैं यहाँ से, तो आपके सामने वो डायलॉग आ जाएगा जिसके द्वारा हम इंस्टॉलेशन को, चूंकि ये डायलॉग इसलिए आ रहा है आपके सामने because पहले से Tally का सॉफ्टवेयर इसमें इंस्टॉल्ड है। अगर आपके पास कोई भी पुराना वर्जन इंस्टॉल्ड है या न्यू वर्जन इंस्टॉल्ड है, आप कुछ नया करना चाहते हैं, अपग्रेड करना चाहते हैं, तो इस तरह से आता है। आप देख पा रहे हैं इसमें Tally ERP9 भी है, Tally Prime है 1.1 और Tally Prime का 3.0.1 लेटेस्ट वर्जन भी इंस्टॉल्ड है। तो गाइज अगर आपको अपग्रेड करना है या स्टेप्स को हमें जानना है तो हम यहाँ इंस्टॉल नाउ पर न्यू पर क्लिक कर लेंगे। आपके सामने डायलॉग बॉक्स आ जाएगा जिसमें ये कह रहा है, आपको ये सूचना भी दे रहा है कि एप्लीकेशन जो है वो Tally Prime नाम से है, इसका रिलीज कौन सा है 3.0.1 है। एप्लीकेशन जहां पर स्टोर होगा आपका इंस्टॉल्ड होने के बाद उसका कंप्लीट पाथ क्या है, C colon slash program files Tally Prime. अब चूंकि पहले Tally Prime था, फिर Tally Prime 1, फिर Tally Prime 2, जितनी बार हम इसको अपग्रेड करते जाएंगे इस तरह से लिख करके आएगा। यहाँ तीन आपको बटन्स दिख रही हैं जिसमें अगर हमको कुछ भी कॉन्फ़िगरेशन करना है, हम पाथ वगैरह चेंज करना चाहते हैं तो हम कॉन्फ़िगर करें, मोर एक्शंस पर जा करके हम चेंज कर सकते हैं कुछ भी और एक्स्ट्रा अगर हम करना चाहते हैं और इंस्टॉल करना चाहते हैं तो इंस्टॉल बटन पर हम क्लिक करेंगे और आपके सामने Tally का जो लेटेस्ट वर्जन होगा, जो अपग्रेडेड वर्जन होगा, वो इंस्टॉल्ड होकर के आ जाएगा। इस तरह से आप कर पाएंगे। अगर आप पुराने वर्जन की बात करें Tally dot E R P nine, अगर वो पहले से इंस्टॉल्ड है तो उसमें आप सेम वर्जन आप इंस्टॉल करते तो शायद वो नहीं लेता, बट यहाँ Tally Prime आप जितनी बार भी देखिए सेम वर्जन ही मैंने दो बार इंस्टॉल करा यहाँ पर। तो इस तरह से इंस्टॉल होने के बाद हम एस स्टार Tally Prime पर क्लिक कर देंगे और Tally Prime का जो विंडो होगा, मेन विंडो होगा, आपके सामने ओपन होकर के आ जाएगा। जैसा कि आप देख पा रहे हैं Tally Prime का ये लोगो आपके सामने ब्लिंक कर रहा है। और Tally ERP9 से Tally Prime में जो ओपन स्टार्टअप है वो चेंज है एकदम। तो आप देख पा रहे हैं हमारे सामने स्क्रीन पर लाइसेंस करके एक डायलॉग आ गया है।
जैसा कि Tally ERP9 में स्टार्टअप करके एक डायलॉग आता था, Tally Prime को अगर आपको पढ़ना है तो हमारे इस चैनल पर कंप्लीट कोर्स अवेलेबल है, स्टेप बाय स्टेप आप वहां से जाकर के पढ़ सकते हैं। जैसे कोई भी व्यक्ति Tally पढ़ना चाह रहा है और उसका बैकग्राउंड या उसकी जो पढ़ाई है वो कॉमर्स से नहीं है, उसने बीकॉम वगैरह नहीं किया हुआ है या नाइन टेंथ में उसने कॉमर्स नहीं लिया हुआ था, तो भी Tally को पढ़ने के लिए जो अकाउंट का सेक्शन होता है, अकाउंट का बेसिक्स होता है, वो मैंने Tally erp9 के कोर्स में कंप्लीट बताया हुआ है। Tally की टोटल हिस्ट्री बताई हुई है, तो उन वीडियोस को आप जरूर देख लेंगे, because मैं यहाँ स्टेप बाय स्टेप प्रैक्टिकली बताता चलूँगा। और अगर आप erp9 को देखने के बाद प्राइम करेंगे तो आपको Tally में बहुत अच्छा ज्ञान हो पाएगा। तो गाइज आप देख पा रहे हैं लाइसेंस नाम का एक डायलॉग आ गया है, जिसमें फर्स्ट आपका है कंटिन्यू इन एजुकेशनल मोड, जिस मोड में आप लाइसेंस लेना चाहते हैं। अगर आप एजुकेशनल सेक्टर में हैं तो आप एजुकेशनल मोड में आप उसका लाइसेंस लीजिए। अगर आप ऑनलाइन वर्क करना चाहते हैं, नेटवर्क डॉट नेट यूज़ करना चाहते हैं, तो ये लाइसेंस फ्रॉम नेटवर्क आप यहाँ से ले सकते हैं। जैसे रेंटल वगैरह भी लेना है तो हम यहाँ से कर सकते हैं। अगर एक्टिवेट पहले से है तो रीएक्टिवेट एग्जिटिंग लाइसेंस, जो पहले का लाइसेंस है उसको रिन्यू कर सकते हैं, रीएक्टिवेट कर सकते हैं आप। अगर आप न्यू लाइसेंस परचेज किए हुए हैं तो आप यहाँ से एक्टिवेशन कर सकते हैं। तो जिस भी वे में आपको स्टार्ट करना है आपको Tally Prime, उस बटन पर आप क्लिक करेंगे। तो हम चलते हैं एजुकेशन में हम हैं तो हम कंटिन्यू एजुकेशनल मोड पर क्लिक करते हैं। अब आपके सामने Tally का मेन विंडो ओपन होकर के आएगा। उससे पहले Tally में यदि हम पहली बार Tally Prime को यूज कर रहे हैं तो हमारे सामने Tally Prime ओपन होते ही Company को क्रिएट करने के लिए मांगता है, जैसा कि आपके सामने ये डायलॉग आ गया है। पहले से इसमें कुछ कंपनियां बनी हुई हैं जो हमने माइग्रेट करके लिया हुआ है। सो चूंकि पुराने वर्जन में था, इसमें न्यू में हमने इसको माइग्रेट कर लिया है, तो यहाँ पर आपको Company शो कर रही है। यदि आप फर्स्ट टाइम Tally को यूज करने जा रहे हैं तो सबसे पहले आपको क्रिएट Company करना होगा और एक नई Company बनानी होगी, बिकॉज जो Tally सॉफ्टवेयर है वो किसी भी स्मॉल साइज या मीडियम साइज के बिजनेस को कंप्लीट मैनेज करता है। उस बिजनेस में जितने भी लेजर्स हैं, वाउचर्स हैं, इन्वेंट्रीज होती हैं, टैक्सेशन रिलेटेड वर्क्स हैं, पेरोल रिलेटेड वर्क है, टोटल वर्क सारी रिपोर्ट्स को ये जनरेट करता है, टोटल वर्क करता है Tally। एक सीए का जो टोटल वर्क होता है वो Tally से मैक्सिमम हम कर लेते हैं। तो गाइस Company के अंतर्गत हम Tally सॉफ्टवेयर को यूज करते हैं, तो सबसे पहले Company का होना जरूरी है। सो क्रिएट Company ऑप्शन आपके सामने शो करता है, यहां से एक Company आप क्रिएट कर सकते हैं। चलते हैं बनी हुई Company में लॉगिन कर जाते हैं। इस तरह से आपके सामने Tally का जो मेन विंडो आपके सामने प्रदर्शित हो गया है।
तो गाइज आज के लिए बस इतना, मिलते हैं नेक्स्ट डे हैं तो आप सब्सक्राइब जरूर कर लें। मेरी वीडियो अच्छी लग रही हो, नॉलेजेबल लग रही हो तो आप इसको लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के पास शेयर करना ना भूलें। तो गाइज मिलते हैं नई वीडियो के साथ नेक्स्ट डे, तब तक के लिए थैंक यू, जय हिंद।